Hello friends, आज हम लोग आ गए हैं नक्षत्र गार्डन में। और नक्षत्र गार्डन जो कि दादरा नगर हवेली में पड़ता है। और यहाँ पे इस गार्डन में बहुत सारी वनस्पतियाँ हैं अलग अलग। तो देखते हैं अंदर कि कौन कौन सी वनस्पति यहाँ पे है और देखते हैं, अभी अंदर चलते हैं। ये मेन द्वार है, तो यहाँ से हम लोगों को इस जगह से अंदर जाना पड़ेगा। और ये जो है यहाँ पे टिकट काउंटर है, तो यहाँ से हम लोगों को टिकट लेनी पड़ेगी दोस्तों। और यहाँ पे पार्किंग की भी काफ़ी अच्छी सुविधा है, तो आप लोग पार्किंग यहाँ पे कर सकते हो। बहुत सारी गाड़ियाँ यहाँ पे पार्किंग में रखी हुई है। यहाँ पे मैं टिकट लेने के लिए आ गया हूँ और यहाँ पे टिकट के सारे रेट लिखे हुए हैं, तो यहाँ पे आप देख सकते हो। यहाँ पे अंदर एंट्री लेने के बाद आप लोगों को ये जो टोकन है वो इन सर को देना पड़ेगा।
हाँ, ये यहाँ से मेरे पास से वापस जाता है, वहाँ पे जाएगा।
हाँ, वहाँ पे। अच्छा, बराबर।
आप लोग मेरे को दोगे वहाँ से टिकट, ये देने के बाद में मैं एंट्री करता हूँ, अंदर एंट्री करता हूँ।
हाँ हाँ, अच्छा, अंदर एंट्री करते हो, बराबर।
जाने के टाइम में कुछ नहीं, आप जा सकते हो।
अच्छा, बराबर, thank you so much. यहाँ पे ये एक पॉन्ड है, छोटा सा तालाब। आगे चलते हैं अभी। ये एक ब्रिज है छोटा सा, काफी अच्छा दिख रहा है। इसके ऊपर से हम लोगों को जाना पड़ेगा।
खींच दिया।
दोस्तों, Nakshatra Van मेन रोड के काफ़ी करीब है, तो यहाँ पे आप अपने पर्सनल वाहन से भी आ सकते हो और आप ट्रेन से आना चाहो तो आप लोगों को नज़दीकी रेलवे स्टेशन पड़ेगा वापी, जो कि काफ़ी बड़ा स्टेशन है। तो वहाँ से आप फिर ऑटो या फिर कार वगैरह करके या बस में आ सकते हो। और इस गार्डन के अंदर इतनी सारी शांति है कि यहाँ पे बर्ड्स वगैरह भी आते रहते हैं और काफ़ी करीब ये बर्ड्स हमारे रहते हैं, जो कि अभी मैं देख रहा हूँ काफ़ी नज़दीक से। ये देखो गाइस, यहाँ पे एक चिड़िया का घोंसला बना हुआ है।
और दोस्तों Nakshatra Van के अंदर छोटे बच्चों के लिए खेलने के लिए भी काफ़ी अच्छी सुविधाएं है यहाँ पे, और पीने के लिए पानी भी है यहाँ। हम लोग आगे निकलते हैं और देखते हैं आगे क्या हमको देखने को मिलता है। बैठने के लिए भी बढ़िया जगह है यहाँ पे, फैमिली के साथ भी आप लोग आ सकते हो। और यहाँ पे राशि वन, राशियों के बारे में बताया गया है यहाँ पे। देखते हैं वन में क्या क्या है, राशि वन के बारे में क्या क्या बताया है। कन्या, ओ ये तुला राशि है, उसके बारे में है। वृश्चिक, मेरी राशि देखते हैं, मेरी राशि कहाँ पर है, ढूंढना पड़ेगा फटाफट।
ये धनु राशि, मकर, मेरी राशि तो मिल ही नहीं रही है। ओहो, ये कुंभ, दूसरी ये मीन आ गई। मेरी राशि कहाँ पर है? यस यस, फाइनली मेरी राशि आ गई, मेष। और ये है पेड़। और गाइस अभी हम लोगों ने Nakshatra Van जो है आधे से ज़्यादा घूम चुके हैं और अभी थोड़ा ही घूमने का बाकी रहा है, तो देखते हैं आगे क्या है। बहुत बड़े बड़े पेड़ हैं यहाँ पे तो।
और गाइस ये जो अभी आप देख रहे हो ये औषधि वन है। यहाँ पे काफी औषधि के पौधे लगे हुए हैं। और गाइस Nakshatra Van जो है काफी बड़े क्षेत्र में फैला हुआ है और यहाँ पे आने के लिए बेस्ट जो समय रहेगा मानसून ख़त्म होने के बाद आप किसी भी सीज़न में आप आ सकते हो, गर्मी हो या ठंडी, काफ़ी अच्छा मौसम यहाँ पे रहता है, तब आप आ सकते हो। और काफ़ी तब फ्लावर भी रहते हैं, तो आप लोगों को फ्लावर्स भी देखने को बहुत सारे मिलते हैं।
और दोस्तों एक बात तो आप लोगों को बताना भूल ही गया था कि हर मंगलवार को ये जो वन है बंद रहता है। और गाइस ये दमनगंगा नदी है, नदी के किनारे ये रिवर फ्रंट बनाया गया है। और ये एक चेक डैम है, चेक डैम पे से पानी ये गिरता रहता है तो काफ़ी अच्छा दिखता है। दोस्तों Nakshatra Van जो है मैं पूरा घूम चुका हूँ, मुझे तो बहुत अच्छा Nakshatra Van लगा। आप लोगों को कैसा लगा वो कमेंट में ज़रूर बताइए दोस्तों। और मिलते हैं अभी नेक्स्ट वीडियो में। और वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक, कमेंट और शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए दोस्तों। Bye bye.